Hi everyone, good morning, welcome back to my channel. तो वीडियो स्टार्ट हो रही है अभी थर्सडे नाइट से स्टार्ट हो रही है। डिनर मैं बना रही हूँ। आज किसी का ऐसे कुछ सब्ज़ी दाल चावल ऐसा कुछ खाने का मन नहीं था, लेकिन भूख तो लगी जाती है ना, थोड़ी थोड़ी भूख सबको थी। तो ये हुआ कि चलो पनीर के पराठे बना लेते हैं, उसको अचार वगैरह के साथ हम खा लेंगे। और थोड़ी सी चटनी रखी हुई थी, मूली और टमाटर की चटनी मैंने बनाई थी, तो फिर उसके साथ में ये हुआ हमारा आज का डिनर। हम लोग निकले हैं लेट नाइट ड्राइविंग पे और हमने लिए हैं गर्मा गर्म मूंगफली।
जरा।
इतनी गरम गरम है ना, एक बार लेके देखो आप, इतना मज़ा आएगा ना खाने में। सर्दियों के मौसम में राइड करो और गरम गरम मूंगफली देखो, गर्मा गर्म, सारी सर्दी चली जाएगी। लाओ मुझे तो। हाँ ये उतने बड़े नहीं है जितने लास्ट टाइम थे। चुन के लूँ मैं मूंगफली, वाह, कह रहे हैं एक एक करके मूंगफली चुन के लेनी चाहिए थी।
नमक नहीं डाला।
मैंने ना गुड़ पट्टी भी ली है साथ में। तो फ्लावर की शॉप से हमने खरीदे हैं ये फ्लावर्स, this
और balloon की शॉप से खरीदा है ये फ्लाइंग बलून।
फ्लाइंग बलून. तो लेट नाइट शॉपिंग हो रही है हमारी। ये देखो कितने सुंदर लग रहे हैं फ्लावर्स।
मस्त।
इनको मैं बॉटल में भर के रख दूंगी। और गुलाब डलवाया है एक बीच में, थोड़ा सा ऑकवर्ड लग रहा है, बीच में एक गुलाब और आसपास येलो फ्लावर्स, बट ये गुलाब बहुत फ्रेश था और चार पाँच दिन चल जाएगा अच्छे से, तो इसलिए मैंने ये भी ले लिया।
शो मी दिखाओ ना।
क्या ये देखो,
अच्छा ओके देख लिया।
ये ये सिद्धार्थ को ये बलून जो दिला दिया मैंने, इसके पीछे इतना <laughs> ज़्यादा इसको लग रहा है,
इसको कहाँ छोड़ू?
इसको आग वाग के सामने नहीं बेटा।
इसको कहाँ छोड़ू?
हाँ इस इसको लग रहा है कि मैं छोड़ दो, कहीं भी छोड़ दो, पंखे से पंखा चलाते थोड़ी ना अभी हम, नहीं फूटेगा।
छोड़ूँगा इसको। पंखा। तभी फूट जाएगा ब्लेड से।
बैटरी के बाद ही आज।
हम लोग आ गए हैं एक घंटा फालतू में इधर उधर इधर उधर घूम करके। Thank you Siddharth, ये हमने लिया है खुद के लिए, सिद्धार्थ और मैंने अपने लिए लिया ये। ले ले ले, फंस गया फंस गया।
नहीं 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 नहीं। ओह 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 तू इधर जा।
<laughs>
कोना कोना पकड़। नहीं ब्लेड नहीं पंखा नहीं।
पंखे से कुछ नहीं होगा उसको, चल थोड़ी ना रहा है पंखा। वहां पे तो ऐसे रस्सी लटकती रहेगी इसकी, एकदम नीचे तक लटक रही है। कहीं इधर कोने में, सोफा के उधर डाल दो सिद्धार्थ, एकदम वहां कोने में। और ये हो गई है अगली सुबह यानी फ्राइडे मॉर्निंग। कुछ बहुत मैं यहाँ पे प्रिपरेशन कर रही हूँ, जैसे मेथी वगैरह साफ़ करना। मुझे हस्बैंड के लंच में आज जो बनाना था बस वही तैयारी मैं कर रही थी। कई सारी चीज़ें सोची थी कि ये सब बना के मैं दूँगी, पूरा प्लान कर रखा था मैंने। फिर सडनली कुछ ऐसा हुआ कि उन्हें बहुत जल्दी निकलना पड़ा ऑफिस के लिए, कुछ ऑफिस का ही कुछ मतलब ऑफिशियल बात नहीं थी, कुछ कलीग से रिलेटेड बात थी। तो फिर वो जल्दी चले गए और फिर खाना लेके नहीं गए, तो मैंने भी अपना जो खाना बनाने का प्रोसेस था वो वहीं पे रोक दिया।
आ, मैंने फिर सुबह नहीं बनाया, वही सारा मेन्यू मैंने फिर लंच में बनाया। और ये जो फूल मैं कल रात लेकर आई थी, इतने खूबसूरत लग रहे हैं। सिद्ध के लिए मैं बलून ले रही थी, तब मैंने ये गुलाब देखे, गुलाब लेने गई तो फिर एक दो फूल और ऊपर से मैंने ले लिए।
कल पूरा दिन तो मैं इतना बिज़ी थी ना, कल मुझे आ, एक वीडियो जो बहुत लंबी थी उसको एडिट करके भेजना था और दूसरी वीडियो मुझे शूट करके एडिट करके अपलोड करना था, तो बहुत बड़ा टास्क होता है ये। किसी तरह मैंने मैनेज किया तो मैं घर पे बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे पाई कल, पूरा टाइम मेरा कंप्यूटर के आगे बैठे बैठे निकल गया। इसीलिए हम रात में ना थोड़ा बाहर घूमने गए थे, थोड़ा सा ऐसे पूरा दिन ऐसे बैठे बैठे ना एकदम दिमाग ख़राब हो गया था मेरा, तो थोड़ी देर निकल गए थे रात में। और अभी मैं घर अब समेट रही हूँ जो कल फैल गया था, सारी चीज़ें फैली हुई हैं इधर उधर। सोफ़ा के ऊपर भी काफ़ी सामान रखा हुआ है जो कल मैंने हॉल वीडियो शूट किया था उसका अभी तक पड़ा हुआ है, तो वो सब ठीक करना है। और ये वाला जो मेरा चादर है ना, ब्लैंकेट, ये है बहुत अच्छा क्वालिटी वाइज। और सिद्धार्थ जब हुआ था ना उस समय हमने लिया था, तो एक मेमोरी भी जुड़ी हुई है इसके साथ में। सिद्धार्थ को जब हम हॉस्पिटल से लेके आए थे ना, तो जो पहली रात थी हमारी जनवरी में हुआ था, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा ठंड थी और उस साल बहुत विकराल ठंड पड़ी थी। जिस रात वो हुआ उस रात बारिश भी हुई थी। तो भाई इतनी ज़्यादा ठंड में बच्चों को अच्छे से पहना के तो रखते हैं, साथ में बढ़िया रजाई कंबल भी चाहिए। हमारे पास रजाई थी तो हमने उसको रजाई उड़ाया। जिस दिन हम फर्स्ट नाइट उसको घर पे लेकर आए थे, उसके होने के पाँच दिन बाद, चार पाँच दिन वो एन आई सी यू में था। तो चार पाँच दिन बाद जब हम उसको लेके आए तो पहली जो रात थी ना, उस रात हमको ऐसा लग रहा था कि यार ये इतना छोटा सा बच्चा है, इतना छोटा सा है और इतनी भारी सी रजाई हम इसके ऊपर कैसे रखें, इसको कैसा भारी भारी फील होगा। तो हमने रजाई ऐसे उसको उड़ा रखी थी और पूरी रात थोड़ी देर इसके पापा और थोड़ी देर मैं, ऐसे हाथ कर रखा था हमने बीच में कि रजाई का जो गर्मी है वो उसको मिलती रहे, उड़ी रहे उसके ऊपर, लेकिन उसका भार उसके ऊपर ना पड़े। तो पूरी रात हम लोग टर्न बाय टर्न हम लोग ऐसे हाथ करके सोए हुए थे उसके ऊपर। तो अगले दिन ही, मतलब अगली जब सुबह हुई, अगली सुबह को ही इसके पापा उठे और गए और ये वाला कम्बल लेके आए। ये गर्म भी बहुत होता है और बहुत लाइट वेट होता है, बहुत हल्का सा होता है। तो ये कम्बल लेकर आए थे वो। और उसी दिन आ, हीटर हमने लिया। हमने रिसर्च काफ़ी कर रखी थी और भी हमने की। जो हमारे पास रूम हीटर है ना, जो आप लोग देखते हो, वो उसी दिन आया था उसके लिए, ताकि रूम थोड़ा सा वार्म रहे और एकदम चिल्ड रहता है ना जैसे रूम, वैसा कुछ ना रहे। तो इनके साथ थोड़ी थोड़ी यादें जुड़ी हैं। अब इस ब्लैंकेट से मेरा मन बहुत भर गया है और ये अब पुराना भी हो गया है, अच्छा भी नहीं लगता है देखने में। तो एक मन कहता है कि चेंज कर दो, दूसरा मन कहता है यार एक तो क्वालिटी भी ठीक है, अच्छा है, इतनी भरी सर्दी में भी ये काम आ जाता है हमारे, ऐसे दिक्कत नहीं होती कि इसमें ठंड लगे। और दूसरा मन ये भी कहता है कि चेंज कर दो सरिता, लेकिन अभी तो मैं नहीं चेंज कर रही हूँ, सोच रही हूँ। ये ब्लैंकेट का कवर मैंने लिया था बुद्ध बाजार से, जो कि बड़ा ऐसे पुराने ज़मानों टाइप का है।
आ, मतलब बहुत ऐसे मॉडर्न अच्छा सा नहीं है। तो मुझे प्लीज़ बताना आ, कि कोई अच्छा कवर अगर लिंक भी हो ना तो आप मुझे भेज देना, कोई आपने यूज़ किया हो अमेज़ोन या किसी और वेबसाइट से मंगाया हो जो थोड़ा मॉडर्न और अच्छा दिखे और ये ब्लैंकेट वाला ही स्टफ़ हो। देखो कॉटन में तो बहुत ब्लैंकेट कवर्स मिल रहे हैं, बहुत सारे ऑप्शन है, इतने बढ़िया सुंदर सुंदर से मिल रहे हैं, बट मुझे वो नहीं चाहिए, कॉटन नहीं चाहिए, क्योंकि इस कपड़े के ऊपर अगर आप कॉटन चढ़ा दोगे तो कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि इसका इसका जो बेनिफिट है वो ये है, प्लस पॉइंट ये है कि ये ना ठंडा नहीं होता है। आप कॉटन का कोई भी सामान ले लो, उसको गर्म करने में ना एक घंटा लग जाता है। बिस्तर में घुसो तो ना आपकी बेडशीट गर्म होगी जल्दी से और ना रजाई गर्म होगी, क्योंकि उसके ऊपर कॉटन का कवर होता है। लेकिन ये कपड़े की खासियत ही यही है कि ये गर्म ही रहता है, ये ठंडक नहीं होती इसके अंदर बिल्कुल भी, चाहे जैसे पड़ा रहे। तो मुझे इसके ऊपर ना ऐसा ही कवर चाहिए, मुझे इसके ऊपर कॉटन नहीं चाहिए। कॉटन के तो बहुत ऑप्शन देख लिए मैंने, बहुत सुंदर सुंदर भी हैं, बट कोई इसी कपड़े में अगर हो तो मुझे प्लीज़ आप लोग बताना, आप लोगों ने यूज़ किया हो या फिर पता ही हो, कभी नज़र पड़ी हो तो लिंक मेरे को शेयर करना, क्योंकि ये कवर ठीक है, काम चला हुआ है, बट मुझे उतना पसंद नहीं है। तो फ़िलहाल तो मैं यही डाल रही हूँ क्योंकि ब्लैंकेट मेरा ना गंदा हुआ जा रहा है, तो अभी तो फ़िलहाल के लिए मैं इसको ही डाल रही हूँ। <clears throat> बाकी देखते हैं। बाकी मुझे पता है कि आप लोग को जब भी मैं कुछ बोलती हूँ ना तो आप लोग मुझे ज़रूर बहुत अच्छा रिकमेंडेशन देते हो और फटाफट मेरे किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन भी निकाल देते हो, तो मुझे पता है कि आप लोग भेजोगे ज़रूर कुछ ना कुछ। चलिए पहले मैं कवर चढ़ा लूँ।
बेडशीट वगैरह अच्छे से जमाई मैंने, कवर तो आया नहीं उसके ऊपर तो वो हटा के मैंने रख दिया। और फिर मुझे याद आया, भुलक्कड़ इतनी हूँ ना मैं कि कितनी ही चीज़ें भूल जाती हूँ। ये एक्चुअली कवर मैंने रजाई के लिए ख़रीदा था, तो ये रजाई का कवर है। आ, तो <laughs> बस मैंने इसके ऊपर सोचा कि मैंने इसके लिए ख़रीदा था, चढ़ा के देखने जा रही थी तो वो लंबाई चौड़ाई मैच ही नहीं हुई इसकी, तो हटा के मैंने उसको रख दिया है। अब मुझे प्लीज़ आप सजेस्ट करना। उसके बाद फिर भैया नहाया, एक दो काम और थे छोटे मोटे नहाने से पहले वो निपटाए। नहाया, नहा के थोड़ा गुनगुना करके पानी मैं भर रही हूँ केटल में, इसमें भर के रख लो अगर आप, थर्मस में, केटल बोल रही हूँ, थर्मस के अंदर रख लो ना, फिर पीने में आसानी रहती है, अदरवाइज़ वो ठंडा ठंडा पानी हर बार जाके लाने में दिक्कत होती रहती है। तो मैं अपनी टेबल के पास कहीं भी एक बॉटल रख लेती हूँ आजकल। और पानी पीना बहुत कम हो गया ना, सर्दियों में पानी पीने का मन नहीं करता है, तो उसी वजह से कोशिश करती हूँ कि हल्का गुनगुना रहे ना तो पीने में वो आलस जैसा नहीं आता कि ठंडा पानी है। तो चलिए अब लंच की तैयारी स्टार्ट करते हैं। जो सुबह बनाने वाली थी वो मैं अभी बनाने जा रही हूँ।
तो सबसे पहले हम थेपला बनाने वाले हैं, लच्छा थेपला। उसके लिए हमने यहाँ पे फ्रेश मेथी जो मैंने सुबह सुधारी थी उसको वॉश वगैरह करके मैंने रख दिया था। एकदम ड्राई ड्राई वो हो गई हैं, फिर मैंने एकदम महीन करके उनको चॉप कर लिया है। यहाँ पे हम ना वन एंड हाफ़ कप आटा लेने वाले हैं, डेढ़ कप आटा आपको लेना है। और डेढ़ कप आटा में वैसे तो वन फोर्थ कप बेसन पड़ता है, ये एकदम पक्की मेज़रमेंट है जिससे आपके एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट थेपले बनते हैं। लेकिन क्योंकि ये मैं खाने वाली हूँ तो मैंने सोचा मैं बेसन की क्वांटिटी थोड़ा बढ़ा देती हूँ तो ज़्यादा हेल्दी हो जाएगा मेरे लिए। तो डेढ़ कप आटा के अगेंस्ट मैंने आधा कप बेसन डाल दिया। आप ना वन फोर्थ कप ही डाल के बनाइएगा। उसके बाद वन फोर्थ कप मैंने इसमें दही डाला है और डेढ़ कप जितना आटा है उतना ही आप मेथी लीजिए। तो डेढ़ कप भर के मैंने मेथी ऐड किया है। साथ ही इसमें हल्दी पाउडर, लाल मिर्च का पाउडर, नमक ऐड किया है। एक छोटा चम्मच मैंने कसूरी मेथी जो ड्राई वाली होती है वो आप इसमें ऐसे करके डालिए, बड़ा अच्छा फ्लेवर एक अलग सा ऐड होता है। और फिर हम डालेंगे जिंजर गार्लिक का पेस्ट। मैंने यहाँ पे सिर्फ जिंजर गार्लिक लिया है, आप इसमें ginger garlic and green chillies को भी मिक्स कर सकते हैं, स्पाइसी अगर आपको बनाना है। उसके बाद दो टेबलस्पून मैंने जिंजर गार्लिक का पेस्ट लिया था, दो टेबलस्पून ही मैंने यहाँ पे तेल लिया है। तेल या थोड़ा मेल्ट किया हुआ देसी घी भी आप यूज़ कर सकते हैं। साथ ही इसमें थोड़ा जो है वो अजवाइन जाएगा। साथ ही आप इसमें थोड़ी सी हींग ऐड कर दीजिए। अभी इसके बाद आपको क्या करना है, इन सारी चीज़ों को पहले ड्राई ड्राई मिक्स करना है अच्छे से हाथों से मसल मसल के। पानी अभी एकदम से मत डाल देना, थोड़ा बहुत पानी तो ये मेथी भी रिलीज़ ही करेगा। तो एक दो मिनट तक पहले आप अच्छे से इसको रब करते रहिए आटे के अंदर। और उसके बाद मैं क्या करूँगी, मैं तो इसको उठा के डाल दूँगी अपना जो स्टैंड मिक्सर है उसमें ये आटा गुथ जाएगा। आप हाथों से अच्छी तरीके से थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इसको गूँथ सकते हैं। एकदम सॉफ्ट भी नहीं ज़्यादा होना चाहिए, ज़्यादा हार्ड भी नहीं होना चाहिए, एकदम नॉर्मल जैसा आटा लगता है वैसे लगाना है। मीनवाइल जब तक वो आटा लग रहा है और रेस्ट कर रहा है उतनी देर में मैं यहाँ पे एक बहुत ही अच्छी जो मेरी फेवरेट सब्ज़ी है सर्दियों की, बहुत ही लाइट सब्ज़ी है, मतलब कुछ भी मसाले वसाले नहीं है, हेल्दी भी बहुत है। ये है गाजर मटर की सब्ज़ी और ये अपने स्टाइल की मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ कि मैं इसको कैसे बनाती हूँ। और ये मुझे सूखी सब्ज़ी बहुत अच्छी लगती है। गाजर मटर जिसको पसंद है वो इसको टिफ़िन में भी कंज्यूम कर सकते हैं और ये एक अच्छी वेट लॉस रेसिपी भी है क्योंकि सब कुछ हेल्दी है, इसमें कुछ भी तामझाम वाला चीज़ है नहीं। तो तीन गाजर मैंने यहाँ पे ली हैं और एक कप के करीब मटर लिया था। उनको मतलब मटर तो छिली हुई थी, गाजर को मैंने छील करके काट लिया है और अच्छे से वॉश करके रख लिया है। यहाँ पे कढ़ाई के अंदर मैंने लिया है सरसों का तेल। इसमें सबसे पहले हम राई का जो छोटा वाला सरसों का दाना होता है ना, राई का तड़का लगाएंगे, फिर जीरा डालेंगे इसमें, फिर डालेंगे इसके अंदर हींग। जैसे ये सारी चीज़ें भुन जाती हैं आप ऐड कर दीजिए इसमें कटे हुए गाजर और साथ में मैंने दो हरी मिर्च जिनको स्प्लिट करके रखा था वो ऐड कर दिया है। मटर भी मैंने साथ के साथ ऐड कर दिए हैं। इनको थोड़ा सा आप चला दीजिए, मिक्स कर दीजिए और फिर आपको आ, मतलब थर्टी फोर्टी सेकेंड तक आप इसको ऐसे चलाते रहिए, हल्का सा भुन जाए जब ये, फिर आप ढक्कन लगा के इसको ऐसे ही रख दीजिए। अभी इनिशियली आपको इसमें नमक वगैरह कुछ भी ऐड नहीं करना है, ना ही मसाला ऐड करना है, थोड़ा सा चलाना है और फिर ढक करके इसको थोड़ी देर के लिए छोड़ देना है। दो ढाई मिनट पकाने के बाद आप ढक्कन हटाइए और इसमें मसाला ऐड कर दीजिए। यहाँ पे मैंने एक बड़ा चम्मच धनिया का पाउडर लिया है, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च का और वन फोर्थ चम्मच मैंने इसके अंदर हल्दी पाउडर लिया है। अब इसको अच्छी तरीके से थोड़ा मसाले डाले हैं तो 20 सेकंड 30 सेकंड थोड़ा सा भून दीजिए। उसके बाद नमक ऐड करेंगे और इसको हम ढक देंगे। इसमें पानी वगैरह का उपयोग नहीं करना होता है, ये एकदम ऐसे ड्राई ड्राई सूखी सूखी सब्ज़ी बनती है और इसमें प्याज, लहसुन, अदरक ये सब कुछ नहीं जाता है, सिर्फ मसाले जाते हैं और जो तड़का है वो जाता है। बहुत सिंपल बट बहुत टेस्टी वाली ये जो सब्ज़ी है ये बनके तैयार होती है। तो यहाँ पे अब ऑलमोस्ट ये पक चुकी है, एक मिनट और पकाने की ज़रूरत थी बस। तो मैंने क्या किया, इसके अंदर एक छोटा चम्मच अमचूर का पाउडर अच्छे से स्प्रिंकल कर दिया है। अमचूर लास्ट में ज़रूर डालें, इसकी खटास बहुत अच्छी आती है सब्ज़ी के अंदर और जो गाजर का ओवर स्वीटनेस होती है वो भी थोड़ा डाउन हो जाता है, क्योंकि एक बैलेंस जैसा क्रिएट करना होता है तो खटास ऐड करना बहुत ज़रूरी है। तो मैंने वो डाल दिया है। अब इसको एक मिनट के लिए हम ढक के और पका लेंगे, एक से डेढ़ मिनट, और बस ये हमारी सब्ज़ी बनके तैयार है। इसमें धनिया पत्ता भी नहीं डालना होता है, उतना अच्छा नहीं लगता है धनिया पत्ता का टेस्ट इसके अंदर। बस आप ये सब्ज़ी को रोटी पराठा इनके साथ इंजॉय कीजिए और दाल चावल के साथ भी साइड में आप इसको रख सकते हैं। और यहाँ हमारा थेपला का जो आटा है कितना अच्छा चिकना सा लग के तैयार हो गया है। तो अब जैसे नॉर्मली हम लोग रोटी बेलते हैं आप उस तरीके से भी बना सकते हैं, या फिर मैं इसको थोड़ा लच्छा थेपला बनाने वाली हूँ तो आप उस तरीके से भी जो लच्छा पराठा स्टाइल होता है वैसे भी बना सकते हो। तो मैंने कुछ ऐसे इसको बनाया है। ऐसे करने से ये थोड़े ज़्यादा एक्स्ट्रा सॉफ्ट बनते हैं और खाने में काफ़ी अच्छे लगते हैं। इनके बीच में लेयर्स भी बनती हैं।
और ये हमारे पराठे जो हैं ऑलमोस्ट सारे बनके तैयार हो चुके हैं। मैं आटा लगा के सब्ज़ी बना के चली गई थी और सिद्धार्थ को जब लेकर आई हूँ ना, फिर मैंने ये थेपले बनाए हैं। तो यहाँ पे देखिए ये सॉफ्ट सॉफ्ट से थेपले बन गए हैं, लेयर्स भी आपको दिख रही होंगी। और ये मैंने थाली लगाई है। गाजर मटर की सब्ज़ी देख करके सिद्धार्थ ने तो थोड़ी नाक सिकोड़ ली थी, क्योंकि उसको ना गाजर पसंद है, मटर तो खा लेता है, गाजर उतनी अच्छी नहीं लगती है उसको सब्ज़ी में, हस्बैंड को भी नहीं अच्छी लगती है, ये मेरी फेवरेट है, मुझे दोनों चीज़ें पसंद आती हैं ऐसे। तो फिर मैंने डिसाइड किया कि मैं अपने हाथ से खिला देती हूँ, क्योंकि कोई भी ऐसी चीज़ जो उसको पसंद नहीं है अगर मैं खिला देती हूँ तो वो खा लेता है, नहीं तो अपने हाथ से दूंगी ना तो कुछ भी नहीं खाने वाला। तो मैंने सोचा चलो मैंने थेपला बना के तो सारे रख ही लिए हैं, तो मैं भी खाती जाती हूँ, उसको भी खिलाती जाती हूँ। थोड़ा मुंह बना के ही सही, लेकिन खिला देने से उसने खा ली सब्ज़ी। फिर
गुड इवनिंग एवरीवन, मुझे इतनी नींद आ रही है ना, मैं क्या बताऊँ, ऐसा मन कर रहा है अभी रजाई में घुसूँ और सो जाऊँ, बट अभी सिर्फ पौने सात हो रहा है तो अभी सो नहीं सकती। और अगर पाँच मिनट की भी नींद झपकी सी लग गई ना, फिर रात को नींद मुझे आने से रही। तो मैं उठ के आ गई हूँ किचन में। आज कुछ बनाना नहीं है, आ, मतलब जो मैंने गाजर और मटर की सब्ज़ी बनाई है वो ऑलरेडी रखी हुई है, और थेपले का आटा रखा हुआ है, तो वो गरम-गरम मैं हस्बैंड के लिए बना दूँगी। आ, उनको पसंद भी आते हैं बहुत ज़्यादा ये, तो अच्छे से वो खा लेंगे। साथ में मैं सोच रही हूँ, मैं वैसे डिनर तो करती नहीं हूँ, तो स्मूदी मुझे रहता है, स्मूदी मेरा आजकल पीने का बिल्कुल मन नहीं करता, काफ़ी महीनों से पीती आई हूँ ना, तो अभी तो मतलब अभी तो मुझे हो गया शायद वन मंथ छोड़े हुए भी हो गया, बीच बीच में एक दो बार पी है, मतलब एक दो बार ऐसे पिया पिया और ऐसे रेगुलर नहीं रह गया है। तो मैं सोची हूँ उसकी जगह मैं अपने लिए वेजिटेबल सूप बना देती हूँ। सारी सब्जियाँ भी कटी रखी हुई हैं और आपके साथ शेयर भी करूँगी। सर्दियों में सूप बहुत अच्छा लगता है पीने में, और मैं सिंपल और हेल्दी वाला वर्जन बनाती हूँ, वैसा वाला नहीं बनाती जिसमें ढेर सारा बटर और कॉर्न स्टार्च ये सब भी डाल दो आप, आप वैसा बना सकते हो ऑब्वियसली। अगर आपको, मुझे लगता है अगर गेस्ट वगैरह को सर्व करना है तो वैसे बनाना ठीक रहता है, देखने में वो अच्छा लगता है, पानी पानी नहीं लगता है। लेकिन अगर आप अपने घर के लिए खुद कंज्यूम करने के लिए बना रहे हो तो ये वे ज़्यादा बेटर है, विदाउट कॉर्न स्टार्च और विदाउट बटर वगैरह, या फिर क्रीम भी नहीं डालती हूँ मैं। तो चलिए एक बहुत बढ़िया इजी हेल्दी सी सूप की रेसिपी आपके साथ शेयर करती हूँ, एक बार आप बना के देखना, आपको ये बहुत पसंद आएगी।
सूप के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे कॉर्न को बॉईल करने के लिए रखा है। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप डालना चाहो तो डालो, नहीं तो स्किप कर दो। कॉर्न की इस रेसिपी में वैसे ज़रूरत होती नहीं है, वेजीज ही सारी होती हैं क्लियर सूप में, बट मैं कॉर्न थोड़ा सा डालती हूँ, मुझे उसका टेस्ट अच्छा लगता है।
और ये सारी वेजीज जो है हमें चाहिए, जैसे कि मैंने यहाँ पे गोभी ले लिया है, बीन्स ले लिया है, गाजर ले लिया है, ब्रोकली ले लिया है और प्याज ले लिया है और थोड़े से धनिया पत्ता आपने देखे होंगे वो भी लिए हैं, वो भी थोड़ी देर बाद डालूँगी मैं इसके अंदर कट करके। ये सारी सब्जियाँ जस्ट आपको पानी में ऐसे थ्रो कर देनी है। इसके अलावा आप क्या ले सकते हो, आप सैलरी ले सकते हो, वो भी ऐड कर सकते हो, आप मशरूम्स ले सकते हो, वो भी ऐड कर सकते हो इसके अंदर। ये क्लियर सूप है, मतलब एकदम क्लियर वाटर रहेगा, क्लियर सूप है। इन वेजिस का बस काम यही है कि हम इनसे स्टॉक बना रहे हैं, बस स्टॉक बना के ये वेजिस चाहो तो आप थ्रो भी कर सकते हो। यहाँ पे मैंने, आपने देखा होगा कट करके अभी धनिया भी इसके अंदर ऐड कर दिया। अब ये इतना फ्लेवरफुल सा स्टॉक बन के तैयार होता है ना, आप इनको अच्छी तरीके से पका लीजिए तब तक जब तक आपको लगे नहीं कि सब्ज़ी एकदम अच्छे से पक गई और एकदम फ्लेवरलेस हो गई है। थोड़ी देर बाद उबलने के बाद ना सब्जियां एकदम अपना सारा फ्लेवर, सारा न्यूट्रिशन जो है पानी के अंदर छोड़ देती हैं, फिर वो बेकार ही हो जाती हैं। नमक डालना मैं भूल गई थी तो मैंने लास्ट में नमक डाल करके एक मिनट सब्ज़ी को और पकाया है और फिर वो उतार करके मैंने दूसरे चूल्हे पे रख दिया है। यहाँ पे हम बना रहे हैं इसका तड़का। यहाँ पे तेल के अंदर आ, मैंने पीनट ऑयल यूज़ किया है इसमें, और आप कोई भी अपनी पसंद का जिसमें स्ट्रॉन्ग फ्लेवर ना हो ऐसा ऑयल यूज़ कर सकते हैं। इसमें chopped ginger, chopped garlic add किया है। और आप जो प्याज हमने उबलने में डाले ना, अगर आपको उबला हुआ प्याज का टेस्ट अच्छा नहीं लगता है तो आप वही प्याज ना यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हो फ्राई में, जैसे जिंजर गार्लिक हमने डाला। वैसे तो ये सूप की रेसिपी यही कहती है कि ये जो सब्जियां हैं इनको आप हटा दीजिए, क्योंकि ये जो स्टॉक है ना, वेजिटेबल स्टॉक, ये ही क्लियर सूप है। मतलब देखिए एकदम क्लियर है अभी <laughs> इसीलिए इसको क्लियर सूप कहते हैं। आप ऐसे यूज़ कर सकते हैं, बट मुझे वेजीज़ खाना सूप के अंदर अच्छा लगता है। आप ऐसे भी पी सकते हो और ये वेजीज़ खा जाओ तो और अच्छी बात है। तो मैंने तो ऐसे ही डाल लिया, मैं चौथी या पाँचवीं बार ये वाला सूप बना रही हूँ और हर बार मैंने वेजीज़ हटाई नहीं है, मैंने उनको रखा है सूप के अंदर और अच्छी लगती हैं, क्रंची क्रंची खाओ तो अच्छा लगता है। अब यहाँ पे मैंने कॉर्न ऐड कर दिया है जो कि ऑप्शनल है, पसंद है तो डालिए, मुझे पर्सनली अच्छा लगता तो मैंने डाला है। ब्लैक पेपर डालिए ढेर सारा, इसकी जगह वाइट पेपर भी यूज़ कर सकते हैं। सॉल्ट कम लग रहा है तो वो डाल दीजिए। यहाँ पे मैंने स्प्रिंग अनियंस एकदम महीन चॉप करके डाले हैं। इसमें मैंने बटर, क्रीम इनका कुछ भी इस्तेमाल नहीं किया है। साथ ही अगर आप कॉर्न स्टार्च डालना चाहते हैं तो आप यहाँ पे डाल दीजिए, बट हम लोग ऐसे ही पीते हैं, ये पानी की तरह हमको अच्छा लगता है, हम इसको थिक नहीं करते हैं। तो ऐसे भी पी सकते हो या फिर थोड़ा सा कॉर्न स्टार्च डाल करके इसको थोड़ा रेस्टोरेंट स्टाइल बना दीजिए, थोड़ा थिक बना दीजिए, तो वैसे भी पिया जा सकता है। बहुत ही अमेजिंग हेल्दी ये हॉट सूप सर्दियों में पीने में ना बड़ा ही यम और अच्छा लगता है। थोड़ा सा गार्निश किया है मैंने स्प्रिंग अनियन से और ये हमारा सूप बनके तैयार है, जिसे हम तीनों ने अच्छे से इंजॉय किया। और इसको खाने के बाद ना ऐसा मन मतलब पेट भर जाता है ना कि फिर एकदम मतलब फुलफिलिंग है। ऐसा नहीं है कि इसके बाद ज़्यादा भूख आपको लगेगी तो मेरा तो इसी सूप से हो गया था, मैं मैं तो डिनर करती नहीं हूँ तो कभी स्मूदी कभी सूप आजकल, क्योंकि स्मूदी की जगह सूप थोड़ा सा चेंज कर लिया है, सर्दियाँ हैं ना, थोड़ा गर्म गर्म खाने का मन होता है तो उसकी जगह सूप पी लेती हूँ तो मुझे अच्छा लगता है, सेटिस्फेक्शन रहता है। तो बस किचन के थोड़े बहुत काम निपटाऊँगी और इसके बाद क्लिप आप जब देखेंगे तो एकदम प्रॉपर एंडिंग देना मैं वीडियो की भूल गई थी, तो अभी से आप लोगों को टाटा बाय बाय करती हूँ मैं। आगे आप एक दो क्लिप और देखोगे, बट ये वीडियो मैं यहीं पे एंड करती हूँ। होपफुली आप लोगों ने इंजॉय किया होगा, रेसिपीज़ कुछ अच्छी लगी हैं तो लाइक तो ज़रूर कीजिएगा, साथ ही साथ ट्राई भी कीजिएगा उनको और, और अपना रिव्यू मेरे से शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching, take care, bye bye.
Interest five percent
Interest कितना? five percent
per annum नहीं लिखो तुम पर मंथ चाहिए ना।
हम्म।
ये मैं
सिद्धार्थ जो गांव से पैसे कमा के आया है ना, जो इसने कबाड़ बेच के पैसे जमा किए थे और जो सबने दिए हैं, तो इसने दिमाग लगाया क्यों ना मैं अपने पैसे इन्वेस्ट कर दूं। तो कित वापस
मैंने पापा से करवा लिया। एक हज़ार दे दिया इनको। अब एक हज़ार का पाँच परसेंट बनता है पचास रुपये तो ये मुझे पर मंथ पचास रुपये बढ़ा के देते रहेंगे और जितने मैं बगल से और कमाते जाऊंगा और इन्वेस्ट करता जाऊंगा।
हम्म।
और कम से कम महीने के पाँच हज़ार पे आके ही रुकूंगा।
<laughs>
ऐसे बैंकर कहाँ मिलेंगे तुम्हें?
बताओ, एक महीने का पाँच परसेंट मिल रहा है इसको।
वैसे साल का छः परसेंट है रियल रेट। साइन मारो।
पेड थाउजेंड इंटरेस्ट फाइव
और ये हाँ, मजे की बात तो मैं बताना ही भूल गई, एग्रीमेंट साइन हो रहा है ताकि कहीं ये आ, मतलब ये भूल ना जाए
भूल ना जाऊं मैं।
ये देखो क्या लिखा है।
और और ये चीटिंग ना कर दें कहीं।
क्या लिखा देखो।
क्या लिखा है?
अब मैं मान लो इस पे साइन कर दूं तो पेड who paid मैं कहूँगा मैंने पे किया तुम्हें।
अरे यार पापा ये बच्चों से आप ऐसे करते हो। ऐसे तो मैं
सिद्धार्थ पेड
खाली पेड लिख दिया, कमिटेड फाइव परसेंट इंटरेस्ट लिख दिया, हो गया।
सिड पे ये लो।
अब क्या लिखा दिखा?
Sid
Sid paid one thousand, interest five percent, उसके नीचे क्या लिखा है? पर मंथ। अच्छा,
भाई साहब साइन तो देखो एस आर खतरनाक जबरदस्त।
सिद्धार्थ ने साइन सीख लिए हैं और मैं विटनेस हूँ, मेरे भी तो साइन लगेंगे।
विटनेस के भी लगेंगे।
विटनेस पीछे होगा।
रुको डेटेड तो लिखो सबसे पहले जो एग्रीमेंट
हाँ डेट डेट डेट। अभी कल को बोलते हैं, अभी एक महीना हुआ ही नहीं, एक दिन हुआ है, दो महीने बाद।
क्या तारीख है? पंद्रह।
बेटा वकील के सामने एग्रीमेंट बना रहे हो, थोड़ा सा ढंग से तो बनाओ।
बारह। अरे मैं पहली बार
विटनेस
लाओ विटनेस साइन मारेगा आप।
विटनेस वन और विटनेस टू।
अरे एक ही रहने दो ना, टू दूसरा कहाँ से लाएंगे? तुम उससे साइन करवा लो अपने टेडी बेयर से, पुचकू से।
अरे नहीं, एक विटनेस होगा।
लाओ
काट दे विटनेस तो।
अब अगर विटनेस और <laughs> आप हम दोनों मिल जाएँ तो इसके पैसे तो गोल हो जाएँगे। जब तुम स्कूल जाओगे ना, जब तुम स्कूल जाओगे मैं एग्रीमेंट ही गायब कर दूँगी।
कोर्ट में केस करूँगा। मम्मा।
ऐसा नहीं है।
नहीं नहीं, तुम्हारी मेहनत की कमाई हम कहीं नहीं गायब करेंगे। लो, ये लो, ये अपने वॉलेट में इसने अपना वॉलेट भी बनाया हुआ है अलग से।
इसको कहाँ रखूँ? रूम में
जब इसको अपनी चीज़ खरीदनी होती है तो ये वॉलेट लेकर भी जाता है ये।
रुक जाओ, इसको मैं नोटों के साथ ही रखूँगा ताकि दिखता रहे।